A news update sponsored by ProSkill Hub. Get your dream job. Address Ground floor, John Tower, College Chauraha, Rewa. नमस्कार, Vindhya Times में आपका स्वागत है। रीवा की बड़ी खबरें लेकर हाजिर हुए हैं। पहली खबर की बात करते हैं, रीवा मऊगंज पहुंचे रीवा कलेक्टर मनोज पुष्प सहित एसपी नवनीत भसीन ने विधायक प्रदीप पटेल की बाइक रैली को हरी झंडी देकर पटेहरा गांव के लिए रवाना किया। विधायक प्रदीप पटेल हेलमेट जागरूकता अभियान को लेकर मऊगंज सहित पटेहरा के साथ साथ कई अन्य जगहों में बाइक रैली कर रहे हैं, जहां नशा मुक्ति के तहत कार्यक्रम भी आयोजित किए गए। पटेहरा में आधा दर्जन सैकड़ा लोगों ने विधायक, एसपी, कलेक्टर के समक्ष नशा न करने की शपथ ली। इस दौरान विधायक, कलेक्टर, एसपी ने उपस्थित जनसमूह को संबोधित करते हुए लोगों को बाइक चलाते वक्त हेलमेट लगाने और नशा न करने के लिए जागरूक किया। कलेक्टर मनोज पुष्प सहित एसपी नवनीत भसीन ने विधायक प्रदीप पटेल द्वारा चलाए जा रहे जन जागरूकता अभियान की सराहना की और कहा कि जब भी आप घर से निकले तो हेलमेट जरूर लगाएं। अगली खबर की बात करते हैं, रीवा एसएफ चौराहा स्थित सिंधु भवन में केक काटकर गुरु नानक महाराज का जन्मदिन का कार्यक्रम मनाया गया, जहां रीवा महापौर अजय मिश्रा बाबा, इंजीनियर राजेंद्र शर्मा एवं कांग्रेस पार्टी के तमाम कार्यकर्ता शामिल हुए।
पाँच सौ तिरपनवा जन्मदिन पूज्य सिंधी सेंट्रल पंचायत की तरफ से पूरे हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है, जिसमें हमारे पूरे समाज का पूरी तरह सहयोग रहता है। इसमें पूरा समाज आकर प्रसाद ग्रहण करता है, भंडारा ग्रहण करता है और पूज्य सिंधी सेंट्रल पंचायत के अध्यक्ष दादा प्रहलाद सिंह जी द्वारा ये सब समाज के लोग आकर और इस कार्यक्रम को बढ़ावा देते हैं। बहुत आज का जो कार्यक्रम है, 12 बजे भोग साहब स्वामी कमलदास जी के सानिध्य में, इसके बाद आम भंडारा होगा।
ये कार्यक्रम शायद गुरु नानक जयंती कल है।
ये गुरु नानक जयंती का है, 8 तारीख को गुरु नानक जयंती है और कल चंद्र ग्रहण पड़ने के कारण इसका कार्यक्रम पूरा आज रखा गया है। केक अभी कटेगा।
A news update sponsored by ProSkill Hub. Get your dream job. Address Ground floor, John Tower, College Chauraha, Rewa.